Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे सेंटेंसेस बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे मेरा सोने का वक्त हो गया है, उसका ऑफिस से आने का वक्त हो गया है, उसके टहलने का वक्त हो गया था, मेरे स्कूल जाने का वक्त हो जाएगा। ऐसे हिंदी के सेंटेंसेस हमारी डे टू डे लाइफ में काफ़ी बोले जाते हैं। आइए देखते हैं कि इनको english में बोलने के लिए कौन सा रूल फॉलो होता है। इसके रूल में सबसे पहले इट आता है। इट के बाद इज़, वॉज या will be, इनमें से कोई एक हेल्पिंग वर्ब आती है जो कि सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग होती है। इसके बाद टाइम फॉर आता है। इसके बाद नाउन या प्रोनाउन में से कोई एक आता है। अगर किसी का नाम ले रहे हैं तो नाउन आएगा और अगर नाम नहीं ले रहे हैं तो प्रोनाउन आएगा, जैसे कि me, you, him, her, us, them. इसके बाद टू आएगा। टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी और लास्ट में अदर वर्ड्स आएंगे अगर बचते हैं तो। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए। मेरा सोने का वक्त हो गया है। It is time for me to sleep. It is time for me to sleep. उसका ऑफिस से आने का वक्त हो गया है। It is time for him to come from office. It is time for him to come from office. हमारे खाना खाने का वक्त हो गया था। It was time for us to eat. It was time for us to eat. उसके टहलने का वक्त हो गया था। It was time for her to go for a walk. It was time for her to go for a walk. मेरे स्कूल जाने का वक्त हो जाएगा। It will be time for me to go to school. It will be time for me to go to school. पापा के घर आने का वक्त हो जाएगा। It will be time for papa to come home. It will be time for papa to come home. क्या वो तुम्हारे खेलने का वक्त है? Is it time for you to play? Is it time for you to play? क्या वो उसका सुबह उठने का समय था? Was it time for him to wake up in the morning? Was it time for him to wake up in the morning? ये हम सबका मेहनत करने का वक्त है। It is time for all of us to work hard. It is time for all of us to work hard. अब एक सेंटेंस आपके लिए, मेरा पढ़ने का वक्त हो गया है। इसको हम english में कैसे बोलेंगे ये आप मुझे कमेंट्स में बताइए। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and make sure you press the bell icon right next to the subscribe button so that you get notified whenever I post new videos. अब हम मिलेंगे नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।